सब्सक्राइब करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन पहले आपको मिलेगी और आप इजले हमारे विडियो देख सकते होके और जितने भी फार्मा रिलेटेड वीडियो होंगे तो आपको हमार यूट्यूब चैनल के उपर आवेलेबल कर दिये जाएंगे तो चलो लेक्चर को स्टार्ट कर देते फार्मसेटिकल इंजिनेरिंग के अंदर कितने कौन से चाप्टर को कितना वेटेज दिया गाए यह मैं आ कितना मार्क दिया गाया फोर से फाइव मार्क तक ए एक जामें पूझे जाता है इस टॉपिक से तो इसके अंदर कुणकों से पूइट पूचेंगे विसकोसिटी कॉंप्रेसेबिलिटी सर्पेस टेंशन अप लिवड हैड्र स्टाटिक इंफ्लूइंसिंग फ्लिवड बर जितने भी फ्लो के मेज़रमेंट से वरहने इस वैंट्वी अफष्यार मीटर 2टोरों ja मैं इसमेल नीहां के फेरेसे मषों पूझे आतंद है यह और प्रेशर मेजरमेंट घरिए तीन मार्क से यहां से यहां से तो आप आप इसे एक्षज करके जहिए और यह जो मैंने में में पॉइंट आपको बताया है वह पॉइंट हमने हमारे वीडियो का अंदर मतलब जो फार्मासी जो थर्ड सेम के चाप्टर है ना उसके अंदर हमने सभी पॉइंट खवर कर दिया गए है और आपको कुछ नोट्स चाहिए तो नोट्स वीडियो के अंदर आपको अविलेबर कर दिया गए तो आप वह वीडियो जाके देख सकते हो नेक्ट आमार पास pumps, pumps कितने मार के लिए आता है, तो 8 मार के लिए यहां से आता है, pumps के अंदर आपको क्या पढ़ना है, positive displacement pump, receive, provocative pumps, rotary pumps, यह 4 मार के लिए पूछे जाता है, ओके, next आमार पास heat and mass transfer, यहां से कितने मार के लिए question आ सकता है, 7 से लेकर 8 मार के लिए question पूछे जात है, next time, mass transfer, turbulent and laminar for concept, यह बहुत ही important difference, यह 3 मार के लिए सिफ एक यह question पूछे जाता है, तो इसाथ 6 से कड़के जाना, ओके, next time, covering of solid, 4 marks, ओके, 4 मार के लिए पूछे जाता है, next time आमार पास, evo operation, evo operation, यह कितने मार के लिए exam में पूछे जाता है, यहां से, आकरा से लेकर 12 मा कितने मार के लिए पूछे जाता है, 3 से लेकर 4 मार तक यहां से question पूछे जाता है, next time आम पास, evo operators classification, जो भी यह operation की, यह operator से ब्रेंस, उसे आच्छे से पढ़के जाना है, आपको, मैंने आपको, most important question के अंदर बताया है, कि यह operation के अंदर, जो भी यह operator से, उनके अंदर कौ question पूछे जाता है, next time multiple effect evaporator, यह बहुत ही important evaporator है, friends, यह ज्याजातर एक्जामे पूछे जाता है, multiple effect of evaporator, यह 3 से 4 मार्क तक एक्जामे यहां से question पूछे जाता है, okay friends, next time आम पास, distillation, distillation, यहां से भी 10 से लेकर, आकर 11 मार्क तक, exam question यहां से पूछे जाते, इस पॉइंट से, इसके अंदर भी आपको क्या पढ़ना है, जो भी distillation की equipment है, equipment के बारे में पढ़ना है, और उसकी factor affecting, okay friends, so यहां से question पूछे जाता है, ज्यादा तर, तो यहां से पढ़के जाना आप, next time material of construction of corrosion, जो corrosion का है, यहां से 4 मार के लिए question पूछे जाता है, सिर्फ material of construction, यहां से 4 मार के लिए question पूछे जाता है, इसके अंदर का classification into metal and non-metal, यहां यहां पर यह पूछे जाता है, तो इसे आच्छे से पढ़ ले जाता है, corrosion, corrosion कितने मार के लिए पूछे जाता है, total 4 मार के लिए पूछे जाता है, corrosion, पूछे जाता है, corrosion, इसके अंदर आपको क्या पढ़ना है, mechanism करोजन का मेकेनिजम और उसका टाइप्स पढ़ना है इसके अंदर और उसके फैक्टर इंफ्लोइसिंग रेट ऑफ करोजन तो यह चारो मार्क के लिए यहां से कोश्चन पूश्च रहता है एक्जमी से अच्छे से पढ़ लेना आप आप अच्छे से एक्जम में लिख लेन और आगर आप तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं को तो प्लीज ज़रूर सब्सक्राइब करना विकॉज हम जब वीडियो अप्लोट करेंगे तो उसकी नोडिवेशन पहले आपको मिलेगे और आप इजली आमारे वीडियो देख सकते हो और एक बा कि आर आ지 हो us घरी आमारे शipal तक देख धने हम ज़रूरा आमारे ओर आम जब देख हम जब आपको मिलेगे वीडियो झेलियो तके के ज़रूरूर आमारे